आज हम कट्टे से और पुरानी चादर से देखिए किस तरीके से बनाने वाले हैं। तो ये मेरा तेईस इंच की लंबाई, तेईस बाय उन्नीस का हमने दो कट्टे के पीस लिए हैं। सेम उसी पीस, उसी साइज़ का हमने चादर के दो टुकड़े लेने हैं और उन्हें इस तरीके से चारों ओर से सिलाई लगा देनी है। देखिए, जब हम इन दोनों कपड़ों में जो हमारा हमने जो 19 बाय तेईस का कपड़ा रखा हुआ है और कट्टे के भी सेम ही टुकड़े रखे हुए हैं, उन्हें हम दोनों को चादर के टुकड़ों के साथ दोनों को कट्टों में हम अटैच कर लेंगे और अटैच इस तरीके से करेंगे ताकि वो हिले डुले ना। आप चाहें तो कोई भी शेप में बीच में भी सिलाई कर सकते हैं। अगर आप सिंपली कुछ नहीं करना चाहते तो आप लाइन लाइन वाली सिलाई करके भी बॉक्स बना करके तैयार कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से जब हम इस तरीके से करेंगे तो जो कट्टा और चादर है वो फिसलेंगे नहीं और एक संग मजबूती के संग दोनों आपस में ज्वाइंट हो जाएँगे। जब हम इतनी प्रोसेस कर लेंगे और ये इस मजबूती के लिए भी है ताकि कट्टे में एक जैसे ही वो दोनों रह जाएँ। अब देखिए हमने क्या करना है, इन दोनों पीसों को हमने इस तरीके से तैयार कर लिया है। अब हमने एक साइड से हम इसके ऊपर वाला साइड है, जो नीचे वाली साइड होगी हमारे इन दोनों की, हम इसमें से नीचे बॉक्स निकालेंगे। बॉक्स हम कुछ इस तरीके से निकालेंगे कि तीन इंच लंबे और तीन इंच चौड़े। आप चाहें तो कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, अगर आपका कपड़ा कम या ज़्यादा है तो। मैं सेम अभी इसमें फ़िलहाल तीन बाय तीन का एक पीस निकालूँगी और इसी पीस से हम इसे हम कट करेंगे और सेम इसी को हम अगली वाली साइड पर रख करके उस कॉर्नर की कटिंग भी हम इसी तरीके से कर लेंगे। अब इस तरीके से हमने कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद देखिए अब दोनों को हमने इस तरीके से रख करके जो हमारा दूसरा पीस था उसकी कटिंग भी हम इसी तरीके से करेंगे। और ध्यान रहे दोनों का साइज़ सेम ही होना चाहिए। अगर आपका थोड़ा भी कम ज़्यादा होगा तो जब हम ज्वाइंट करेंगे उस समय वो दिक्कत करेगा। इस तरीके से हमने देखिए कट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैंने इसमें जो ऊपर साइड है जहाँ से हमारे थ्रेड वगैरह बाहर निकल रहे हैं उन्हें हम सिल लेंगे ऊपर साइड से। और सिलने के बाद इस तरीके से मैंने दोनों के सिल दिए हैं और बीच सेंटर में हम लगाएँगे निशान। निशान लगाने के बाद देखिए इस तरीके से दो इंच निशान से इस साइड और दो इंच निशान से उस साइड हम इस तरीके से लगाएँगे निशान और इसमें हम अपने फीते को ज्वाइंट करेंगे जो हमारा हैंडल है।
तो इस तरीके से हमने दोनों पीस में इसी तरीके से अपना हैंडल रेडी कर लेना है। हैंडलों को रेडी कर लिया है। अब हमने जो इसमें हमने इस सिलाई रखनी है, सिलाई हम किस तरीके से रख लेंगे वो देख लीजिए आप। नीचे वाली साइड में हम सबसे पहले सिलाई रखेंगे, फिर आइट साइड में भी हम सिलाई को रख देंगे। सिलाई हम देखिए इस तरीके से लगेंगे कि हमें कोई भी इसमें पाइपिंग वगैरह लगाने की या स्ट्रिप्स लगाने की ज़रूरत ना पड़े। इसके लिए हम पहले एक तरफ़ से इस तरीके से सिलेंगे और फिर इसी को इसी तरीके से डबल फोल्ड करके इस तरीके से सिल देंगे, जिससे कि रफ एसेस और जो कट्टे के धागे वगैरह हैं वो बिल्कुल भी बाहर ना निकले और मजबूती के संग सिलाई भी हो जाएगी और हमारे कोई भी थ्रेड वगैरह बाहर नहीं निकलेंगे, वरना कट्टों से जो उसके धागे वगैरह, तागे वगैरह होते हैं वो बाहर निकलते रहते हैं। अगर आप इस तरीके से सिलाई करेंगे तो आपका एक भी रेशा बाहर नहीं निकलेगा। तो आप तीनों तरीके से इसी फिनिशिंग के संग सिलाई हम करके रेडी इसे कर लेंगे। इतना करने के बाद जो हमने बॉक्स की कटिंग की थी उसको भी हम इस तरीके से सिलेंगे और उसे भी डबल फोल्ड करके उसके भी रफ एसेस वगैरह हम बंद करेंगे। अब हमने इसके भी रफ एसेस बंद कर दिए हैं, देखिए इस तरीके से। इतना, अब देखिए इस, ये भी हमारा फिनिशिंग के संग इसका जो बेस है वो भी तैयार हो चुका है। अब इसे हम पलटेंगे। पलटने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से एक सुंदर सा कैरी बैग बन के तैयार हो गया है। आप इसे मार्केट ले जाइए, सब्जी मार्केट ले जाइए, या आप कहीं भी जो अपना ये जनरल स्टोर वगैरह का सामान होता है वो सब इसमें आ जाएगा। और ये इतने मजबूत होते हैं कि आप सोच नहीं सकते हैं। ये आपका लॉन्ग टाइम बैग चलने वाला है, तो इसे ज़रूर बनाइए और अपने यूज में लीजिए। अगर आपको आइडिया पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.